आज दिया को दिबी में लेके जाने हैं इधरा वह वाइट टोकले आते हैं वह यह वेटर है इसमें अध्रक और मेची की पेश ठोड़ी सी डाली है ज्यादा नहीं डाली नमक डाली है और हम अभी थोड़ा सा इनो डालेंगे और उपर से थोड़ा सा पानी फिर इसे मिख कर लेते हैं अभी यह प्लेट मेंने उएल से क्रिस कर लिए है श्टीमर में पानी रख दिया है अभी इसमें हम यह बेटर डाल देंगे दोनों में थोड़ा थोड़ा अभी प्लेट को एसे स्टीमर में रख देना है और ठकतन बंद कर देना है और दस मिनिट इसे पकने देना है अभी चेक कर लेते हैं हुए के नहीं कर देखे हैं हो चुके है अभी निकाल लेते हैं देख सकते हैं यह हो गए है अभी इस पर तड़का लगा देते हैं गरम हो चुका है अब इसमें राई डालें देंगे थोड़ी जीग डाल देंगे इस तड़के को इस तरह से कर देंगे स्मीस कर लेते हैं यह रेडी हो चुके हैं है क्यूटीज वेल्कम बेक टू माइ न्यू व्लोग कैसे हो आप सब आप सब आप सब ठीक होंगे सो नहात होके फ्रेश हो गया है अभी जिल के मौई को पाए है इसलिए हम हमारे रिलेडिव के यहाँ पे लंच के लिए चाना है सो लेट हो रहा है अभी हम निकलते हैं वहां जाके ऐसा लगा तो शूट करेंगे आपको दिखाएंगे कि खाने में क्या-क्या बनाया है सो अभी कलका वलोग डाला था वह कलका वलोग थोड़ा सा छोटा हो गया है सो सोरी पोर देट अब से ट्राइ करोंगी कि फुल कॉंटेंट आपके लिए निकाल पाओ और सो निकल चुके है जाने के लिए पेदल ही जा रही है क्योंकि नस्दिक है इसलिए हम भी बहुत जाएंगे पाच में इनका इरस्ता है तो यह जील है वो यह जील की मोमी है हेलो प्रेंट्स केम चमासी बोजा आज लंच में है मैंगो कारस डाल साग समोसे पापड़ और खमन राइस और सलाद है अब कल हमारे घर में लंच के लिए सबाने वाले है तो हम क्या बनाने वाले आपके शाद करते हैं तो यह गाचर जिसको हमने कद्दू कस किया है और यह है दूद जिसको हमने उबाल लिया है अब आप गेस कीजिए हम क्या बना रहे है गाजर का हलवा नहीं है और बताईए क्या बना रहे हैं मुह से नहीं बताएंगे आप गेस कीजिए क्या बना रहे हैं इससा कैसे चलेगा आपको तो सब पता रहता है यह कैसे नहीं बता आपको बताओ हाई फ्रेंज कलके खाने की थोड़ी सी प्रिप्रेशन कर लिए हुमने अभी बाजर में से घुमने जा रहे है दिया को लेके क्यों दिया खंड बहुत है तो भी दिया को जाना है क्यों मज़ा आता है क्यों क्यों अ कर दो बाजार में से आके उपर चाके घर पे दिया को सुला दिया है अभी थोड़ी देर नीचे वोक करने आई हूँ थोड़ी देर वोक करूंगी बाद में उपर चाके सोचाऊंगी दिया थोड़ी जल्दी सो गई क्योंकि उसे दोपर में नीइ नहीं हुई थी वरना वो दो-तीन गंटे सोजात ये दो पर को थोड़ा सा आराम मिल जाता है पर आज नहीं सो पाई क्योंकि वह बहुत ज्यादा थक गई थी इसलिए आज जल्दी ही सो गई और मैं भी जल्दी ही सो जाओंगी क्योंकि मैं भी थक चुकी हूँ अभी थोड़ी देर वोक कर लेते हैं बाद में आप से मिलते हैं और हां आपको रेसिपी का थोड़ा सा हींट हमने दे दिया है अब आप सोचे हम क्या बना रहे हैं कुछ यूनिक सा है और गाचर का हलवा नहीं है डेफिनेटली कुछ और हैं तो आप सोचिए कल के व्लोग में आपको सब पता चल जाएगा कि हम क्या बना रहे हैं तो अब मैं घर चा रही हूँ और यह वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे मिलते हैं कल एक नहीं धमागे के साथ और एक नहीं रेसिपी के साथ और एक नए दिन के साथ. So stay tuned हर हर महादेव.